अपने बालों के नाच्रल टेक्स्चों को अपनाना शायद सबसे मुश्किल काम होता है लेकिन ग्लामरिस पर हमारा मानना है कि सबी तरह के बाल खुबसूरत होते हैं इसलिए ये कुछ तरीके हैं जिन में आप अपने फ्रीजी बालो और नाच्रल वेवस को शो आफ कर सकते ह कमेंट्स में फ्रीजी टाइप करें और पाय बिखने हुए बालो को सवारने की गाइड सुबह उठकर उलजे बालो को देखने से बुरा कुछ नहीं हो सकता लेकिन इसकी वज़े से आप अपने दिन भर के प्लान खराब नहीं होने दे सकते इसलिए ट्राइ करें ये सूप आले और टीनो स्ट्रैंक्स को क्रॉस करके और फिर हर दरफ से एक्स्ट्रा हिस्सा आड़ करके एक फ्रेंज ब्रेट बनाए अब अपने बालों को एक स्टाइलिश पोनी में बनाए और इस तरह बिना कोई समय लिए बने फ्रिजी से फैंटास्टिक सीधे और करली बालों के बीच वेवी बाल कंफ्यूजिंग हो सकते हैं लेकिन बाउंसी और स्टाइलिश भी दिख सकते हैं अपने बालों का पूरा फाइदा उठाने के लिए इस मैसी बन लुक को आजमाए सामने वाले हिस्से में घने पन के लिए पफ बनाए और बॉपी पिन से सुरक्षित करें अब अपने बालों को हिस्सों में बाटे पफ से उपरी हिस्से को पिन करें अब नीचे वाले हिस्से को सीधा करे और बाकी के बालों के साथ पिन करे आप इसे स्प्रे से भी सेट कर सकते हैं ये घर ने वेवी बालों को व्यविस्तिक दिखाने का सबसे अच्छा तरीका है बिख्वे हुए बालों को सवार्नी का सबसे आसान तरीका है ब्रेड्स बनाना साइड ब्रेड्स उन लेडीस की सबसे एफेक्टिव हैस्टेल्स में से एक है जिनके लंबे वेवी बाल होते हैं और अक्सर बिखर जाते हैं सामने की तरफ से पोनी टेल का एक छोटा हिस्सा दो भाग में बाटे और इसे नीचे की ओर फ्लिप करें अब साइड से दो सेक्शिंज ले, पोनी बनाए और फिर से पल्टे इसे आखिर तक दोहराए जब तक ब्रेड ना बन जाए अब इसे ट्वीज करें ताकि ये लोग आपके बालों के प्राक्रितिक वेव्स को कॉम्प्लिमेंट करें बाहार जाना है और आपके बाल आपका साथ नहीं दे रहे इस अनोकी ऐस तरह से अपने बिखरे हुए बालों को सवारे बालों को दो हिस्सों में बाटे और दोनों तरफ ब्रेड बनाए होने के बाद एक साइट की ब्रेड उठाएं और दूसरी तरफ सुरक्षित करें दूसरी तरफ भी ऐसा ही करें और पहले वाले में टक करें ताकि सीमलेस दिखें और अब सबसे अच्छा पार सजावती पिन्स और छोटे फ्लावर्स से सजाए ये इनक्रीकेट और अनोखी हैस्टेल तुरन बन जाती है और बिक्रे हुए बालों से ध्यान हटाती है ताकि आप बैस दिखे और महसूस करें हमें उम्मीद है ये बिना किसी हीट की टेकनीक्स आपके बैड है डेस को तुरन्त ही शांदार बनाएगी हमें कॉमेंट्स में बताए आप कौन सी हैस्टेल्स देखना पसंद करेंगे और अंटिल नेक्स टाइम स्टे टून और स्टे ग्लाम्रिस